कई ऐसे पेशेंट हैं जो हज़ारों रुपए फीस देकर के, कई सारे ऐसे मरीज हैं जिन्होंने कई सारे ट्रीटमेंट कराए हैं, चाहे वो होम्योपैथिक हो, चाहे वो आयुर्वेदिक हो, चाहे वो एलोपैथिक हो, चाहे वो कई सारे घरेलू नुस्खे अपना करके भी उनकी समस्याएं ठीक नहीं हुई हैं। ऐसे लोगों के लिए वीडियो रामबाण है। उन लोगों तक इस वीडियो को ज़रूर पहुंचा दें, ज़रूर शेयर करें। नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे जिन लोगों को दूध की वजह से, दूध खाने की वजह से, ठंडे दूध से, गर्म दूध से या नॉर्मल दूध से, या कई लोग ऐसे होते हैं जिनको धूल मिट्टी गंध की वजह से जिनको एलर्जी होती है, जिनको बलगम बहुत ज़्यादा बनना स्टार्ट हो जाता है, जिनको छींकें आना स्टार्ट हो जाती हैं, जिनको बहुत ज़्यादा लंग्स से संबंधित कई सारी प्रतिक्रियाएं होने लगती हैं, कई सारी प्रॉब्लम्स होने लगती हैं, उन सभी के लिए आज का ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। और मैंने पिछले वीडियो में आप सभी को बताया था, ऐसे लोग जिनको फेफड़ों में जमा हुआ बलगम है, जो बलगम को बाहर निकालना चाहते हैं, उनके लिए भी मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया था। उस पर आप सभी ने काफ़ी लाइक्स किए, उस वीडियो को काफ़ी लोगों ने देखा, बहुत सारा आप सभी लोगों ने प्यार दिया और बहुत अच्छा वीडियो मैंने आप सभी के लिए वो डिलीवर किया था। अगर आपने नहीं देखा है तो एक बार ज़रूर देखिएगा, आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा या फिर आपको कमेंट सेक्शन में आपको इसका लिंक देखने को मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि ऐसे कई सारे मरीज़ हैं जिनको दूध खाने से, चाहे वो ठंडा दूध खा लें या चाहे वो नॉर्मल दूध ले लें, या कई ऐसे लोग जो थोड़ा बहुत धूल मिट्टी कड़ में चले जाएं या उनको धुआं लग जाए, या कई लोग ऐसे होते हैं जिनको मौसम वेदर चेंज होने पर अगर उनको छींकें आना स्टार्ट हो जाती हैं, एलर्जी हो जाती है, उनको कई सारी ऐसी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं जिनके लिए कई सारा ट्रीटमेंट उन्होंने लिया, कई डॉक्टर्स को दिखाया, लेकिन उनको रिलीफ नहीं मिला। उनको कई सारी प्रॉब्लम से जूझना पड़ रहा है, उन्होंने कई सारे टेस्ट करा लिए लेकिन कोई रिलीफ नहीं मिल रहा है। तो उनके लिए ये जो वीडियो है बहुत ही स्पेसिफिक और बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। सबसे पहले हम बात करेंगे कि जिन लोगों को एलर्जीज होती है उनको होती क्यों है एलर्जी, और ऐसे लोग जिनको एलर्जी है वो क्या करें और क्या नहीं करें, वो समझना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले ये समझेंगे बलगम मरीज को क्यों बनता है और एलर्जी क्यों होती है। तो एलर्जी होने का सबसे बड़ा कारण होता है हमारे शरीर के अंदर जब भी कोई ऐसी चीज़ आती है जो हमारे शरीर के लिए कंपैटिबल नहीं है। जैसे कि अगर आप दूध खा रहे हैं तो दूध अगर बॉडी के लिए कंपैटिबल नहीं है, अगर दूध उसको आ, हमारी बॉडी जो है फॉरेन बॉडीज़ मान रही है या कोई ऐसी चीज़ मान रही है जो शरीर के लिए सूटेबल नहीं है, तो स्वाभाविक है कि आपको शरीर के अंदर एलर्जी हो जाएगी और आपको बलगम बनना स्टार्ट हो जाएगा। कॉमनतः आपने देखा होगा कई ऐसे लोग होते हैं जिनको शाम को दूध दे दिया जाए तो उनको एलर्जी बनना स्टार्ट हो जाती है, उनको बलगम बनना सुबह स्टार्ट हो जाती है, उनको जुकाम खांसी हो जाता है। उसका कारण ये होता है कि जब भी हम दूध लेते हैं, ये डेयरी प्रोडक्ट्स होते हैं, जितने भी डेयरी प्रोडक्ट्स होते हैं इनसे लगभग लगभग लोगों को एक ऐसी प्रॉब्लम हो जाती है जो बलगम बनने की प्रॉब्लम होती है, कॉमन हो जाती है। तो ऐसे लोग जिनको दूध लेने से एलर्जी हो जाती है, जिनको छींकें आना स्टार्ट हो जाती है, बलगम बनना स्टार्ट हो जाता है, यहाँ पर कंजेशन हो जाता है, नोज जो है उनकी कंजेस्टेड हो जाती है, ऐसे लोगों के लिए बहुत अच्छा मेडिसिन मैं आप सभी को बताऊंगा। और यहाँ पर आपको देखने को कई ऐसे लोग मिलेंगे जिनको बाहर अगर वो निकलते हैं, थोड़ा बहुत मिट्टी है जहाँ हल्का फुल्का डस्ट है, अगर पॉलेंस हैं, या आपने देखा होगा कई ऐसे लोग होते हैं जिनको गंध से, अगर कोई तेज गंध उनको अगर आ, मिले वहाँ पर आसपास अगर कहीं है, तो उनकी वजह से भी लोगों को एलर्जी हो जाती है, उनको बलगम बनना स्टार्ट हो जाता है, छींकें आना स्टार्ट हो जाती हैं। तो ऐसी कंडीशन में भी आपको एक मेडिसिन, बहुत अच्छा स्पेसिफिक मेडिसिन है, उसका आपको यूज करना चाहिए। तो सबसे पहले हम बात करेंगे ठंडे दूध वाले मरीजों के लिए। अगर ऐसे मरीज जिनको ठंडे दूध लेने से प्रॉब्लम हो जाती है, उनकी समस्या बढ़ जाती है, उनको सुबह जुकाम खांसी हो जाता है, उनको ऐसा लगता है कि मेरा चेस्ट जो है घड़घड़ाने लगा है, या उनको लगता है कि नाक के अंदर बलगम इकट्ठा हो गया है, या उनको छींकें आना स्टार्ट हो जाती हैं, उनको लगता है कि पाँच छः दिन मेरा सर ऐसे ही चकराता रहता है, उनको जुकाम खांसी जैसी स्थिति अगर बन जाती है ठंडा दूध लेने से, ऐसे लोगों को एक होम्योपैथी का बहुत अच्छा मेडिसिन आता है जिसे काले आयोड कहते हैं। काले iodide medicine homeopathic medical store पर आपको मिलेगी और ये 200 पोटेंसी में आपको लेनी होगी, छः छः घंटे में आपको लेनी होगी। यानी कि जैसे आप काले आयोड आज लेकर के आए और आज आपने अभी सुबह छः बजे लिया और आप दोपहर फिर से छः बजे लें, फिर शाम को छः बजे लें, फिर रात को सोते समय बारह बजे लें, तो ये छः छः घंटे से आपको लेनी होगी। और जैसे ही आप छः छः घंटे से लेंगे, आप देखेंगे इसके कई सारे इफ़ेक्ट आपको बहुत जल्दी मिलेंगे और आपकी एलर्जी जैसी जो प्रॉब्लम्स है उससे आपको छुटकारा मिल जाएगा। साथ ही साथ ऐसे लोग जिनको नॉर्मल दूध लेने पर भी अगर कोई प्रॉब्लम होती है, जैसे ना ठंडा है दूध ना गर्म है, और उनको फिर भी ऐसी प्रॉब्लम हो जाती है, उनको छींकें आना स्टार्ट हो जाती है, उनको सुबह जब वो जागते हैं तो उनको लगता है कि मेरा सर चकरा रहा है, जुकाम खांसी की स्थिति बन रही है, ऐसे लोगों में मैग्नीशिया लेनी चाहिए medicine. Magnesia carb, magnesia carb thirty potency या 200 पोटेंसी में आपको लेना है। अगर आपको 30 पोटेंसी में नहीं मिलती है तो 200 में ले लीजिए, या 200 में नहीं मिलती है तो 30 पोटेंसी में लीजिएगा। तो 30 पोटेंसी अगर आप ले रहे हैं तो हर छः घंटे में आपको रिपीट करनी है। और ये डोज जो है वो एडल्ट डोज है, यानी कि जिनकी उम्र 18 साल से ज़्यादा है ऐसे मरीजों के लिए ये डोज है। होम्योपैथिक दवा है मैग्नीशिया कार्ब 30 पोटेंसी या 200 पोटेंसी, जिनको नॉर्मल दूध लेने की वजह से एलर्जी होती है, जिनको नॉर्मल दूध लेने की वजह से एलर्जी जैसी कंडीशंस बन जाती है, उनको बलगम बनना स्टार्ट हो जाता है, उनको लगता है छींकें आ रही हैं, या उनको लगता है आंखों से पानी आ रहा है, आंखें लाल हो रही हैं, ऐसी स्थिति अगर हो रही है उनको तो आप मैग्नीशिया कार्ब उस मरीज को दे सकते हैं। थर्टी या टू हंड्रेड पोटेंसी में हर छः घंटे में आपको रिपीट करनी है चार चार बूंदें। अब दोस्तों कई लोग ऐसे होते हैं जिनको तेज गंध की वजह से समस्या होती है, जैसे अगर कहीं स्मेल आ रहा है, अगर बहुत तेज स्मेल किसी को आ रहा है और वहां पर वो मरीज निकलता है या मरीज वहां बैठा है, और या ऐसे लोग जिनको डस्ट की वजह से परेशानी होती है, डस्ट की वजह से जिनको समस्या होती है, जिनको पॉलेंस की वजह से समस्या होती है, जिनको डस्ट माइट्स की वजह से समस्या होती है, ऐसे लोगों में, या जिनको धुएं की वजह से समस्या होती है, ऐसे लोगों में हिस्टामिनम वन एम पोटेंसी में हर सप्ताह रिपीट करनी चाहिए। और आप देखेंगे तीन से चार महीने में आप रिपीट करते करते आपकी समस्या ठीक हो जाएगी। हर सप्ताह में एक बार चार बूंदें आपको देना है मरीज को। जैसे कि आपने आज अभी हिस्टामिन लिया संडे को, उसके नेक्स्ट संडे को फिर से आपको लेना है, फिर नेक्स्ट संडे, यानी कि महीने में चार बार आपको लेनी है। तीन से चार महीने तक आप इस मेडिसिन को ले सकते हैं, बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको मिल जाएंगे। दोस्तों ये वीडियो आप सभी के लिए मुझे लगता है काफ़ी हेल्पफुल होगा। अगर आप इस वीडियो को आ, लोगों तक शेयर करते हैं तो काफ़ी लोगों की हेल्प हो जाएगी। और कई ऐसे पेशेंट हैं जो हज़ारों रुपए फीस दे करके, कई सारे ऐसे मरीज़ हैं जिन्होंने कई सारे ट्रीटमेंट कराए हैं, चाहे वो होम्योपैथिक हो, चाहे वो आयुर्वेदिक हो, चाहे वो एलोपैथिक हो, चाहे वो कई सारे घरेलू नुस्खे अपना करके भी उनकी समस्याएं ठीक नहीं हुई हैं। ऐसे लोगों के लिए वीडियो रामबाण है। उन लोगों तक इस वीडियो को ज़रूर पहुंचा दें, ज़रूर शेयर करें और अगर अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए आपको सभी को पता है हम कई सारे ऐसी हेल्थ संबंधित कई सारे वीडियोस अपलोड करते हैं और हमारा एक या दो दिन बाद डेली वीडियोस आते हैं। तो आप सभी से निवेदन है वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी टीम के द्वारा एलोपैथिक मेडिसिन के बारे में भी कई सारी वीडियोस अपलोड की जाती हैं, उसकी लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी है। आप वहां पर भी उस चैनल को भी सपोर्ट कर सकते हैं और वहां पर भी काफ़ी सारे हेल्थ से संबंधित कौन सा ब्लड टेस्ट किस लिए यूज होता है, कौन से इंजेक्शंस, कौन सी दवाइयाँ, कई सारे ऐसी प्रॉब्लम्स के ट्रीटमेंट वहाँ पर भी हम शेयर करते हैं, हमारी टीम शेयर करती है। तो आप एक बार ज़रूर विजिट कीजिएगा, चैनल की लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देंगे। नमस्कार, thanks watching, have a nice day, जय हिंद।